हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने channel one day exam target पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देखेंगे जब वीडियो का अभी एग्जाम हुआ सेकंड शिफ्ट में 22 दिसंबर 2018 को एग्जाम हुआ, उसकी आंसर की देखेंगे। तो यहाँ पे आप लोग सभी लोग देख लीजिए और इससे एक आइडिया लग जाता है जो आप नेक्स्ट एग्जाम देने जान जा रहे हैं तो वहाँ पे आइडिया लग जाता है किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स, उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे आप लोग वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन इसमें कौन कौन से आए थे, किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे, आपको आइडिया लगेगा। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आया था जयद्रथ वध, ये किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की। सीढ़ियों से गिरकर पुस्तकालय में किसकी मृत्यु हुई थी? हुमायूं की। राष्ट्रपति अध्यादेश अनुच्छेद कौन सा है? 123। विधानसभा भंग कौन करता है? राज्यपाल। और आगे क्वेश्चन है त्रिपुरा के राज्यपाल कौन है? त्रिपुरा के राज्यपाल पूछा गया है कप्तान सिंह सोलंकी। महोत्सव में कौन सी संधि है? महोत्सव में गुण संधि है। महोत्सव का संधि विच्छेद करेंगे तो महाधन उत्सव है। नेक्स्ट है फीफा वर्ल्ड कप 2018 किसने जीता? फ्रांस ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कनिष्क का राजवैद्य, कनिष्क का राजवैद्य कौन था? चरक। ठीक है। संविधान के भाग दो में किसका उल्लेख है? नागरिकता के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नीलम संजीव रेड्डी कौन से राष्ट्रपति थे? कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे? छठवें नंबर के राष्ट्रपति थे। नीलम संजीव रेड्डी छठे नंबर के राष्ट्रपति थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन था घर घर एलईडी बांटने वाली योजना कौन सी है? उजाला। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आधे अधूरे ये किसकी रचना है? आधे अधूरे किसकी रचना है? मोहन राकेश की। नेक्स्ट है रात्रि का तद्भव क्या होगा? रात। क्लियर। अब आगे क्वेश्चन देख लेते हैं कौन सा है। गगनचुंबी में कौन सा समास है? गगनचुंबी में कौन सा समास है? तत्पुरुष। नेक्स्ट है लड़का कौन सी संज्ञा है? जातिवाचक संज्ञा। लड़का जातिवाचक संज्ञा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बोधि वृक्ष, बोधि वृक्ष किसने काटा था? शशांक ने। युगांडा की राजधानी, युगांडा की राजधानी है कंपाला। और नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में सबसे ज़्यादा आम कहाँ पर होता है? उत्तर प्रदेश में, यूपी में। तात्या टोपे को कहाँ फांसी दी गई थी? आप लोग इसे सर्च कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, थोड़ा सा कंफ्यूजन है हमें। नेक्स्ट चलते हैं। रामायण का सबसे बड़ा कांड रामायण का सबसे बड़ा कांड बाल कांड और सबसे छोटा कांड भी पूछा जा सकता है किष्किंधा कांड, आपके नेक्स्ट शिफ्ट में पूछा जा सकता है। तो सबसे बड़ा कांड है बाल कांड और सबसे छोटा कांड है किष्किंधा कांड। क्लियर है? अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आरबीआई के प्रथम राज्यपाल, तो आप लोगों को बताते हैं आरबीआई के, यहाँ पे नहीं लिखा है, आरबीआई के प्रथम राज्यपाल सर ओसबोर्न है, जिनका कार्यकाल 1 अप्रैल 1935 से लेकर के 1 अप्रैल 1 अप्रैल 1935, 1935 से लेकर के कब तक चला था? 30 जून 1937 तक। ठीक। लेकिन अगर ये क्वेश्चन ऐसे पूछा जाए कि भारत, भारत के प्रथम आरबीआई राज्यपाल कौन है, तो यहाँ पे है सी डी देशमुख जी, प्रथम भारतीय राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, आरबीआई के प्रथम राज्यपाल कौन है? तो यहाँ पर आरबीआई के प्रथम गवर्नर सर ओसबोर्न है, जिनका कार्यकाल 1 अप्रैल 1935 से एक, एक अप्रैल 1935 से 30 जून 1937 तक चला। ठीक है। लेकिन अगर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर, प्रथम भारतीय गवर्नर की बात की जाए आरबीआई के, तो हैं सी डी देशमुख जी। ठीक है। और एक क्वेश्चन और ये जरूर पूछा जाएगा एग्जाम में 100% कि वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है, तो वर्तमान में कौन है? शशिकांत दास। किसकी जगह पे आए हैं? उर्जित पटेल की जगह पे। और ये शशिकांत दास कौन से नंबर के आरबीआई के गवर्नर हैं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पे 25वें नंबर के। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिएगा। अब आगे चलते हैं। अगला है, दिवाली को शोक के रूप में कौन सी जनजाति मनाती है? थारू जनजाति दिवाली पर्व को, त्योहार को शोक के रूप में मनाती है। दस्तक अभियान, दस्तक अभियान किससे संबंधित है? जापानी इंसेफ्लाइटिस से संबंधित है और ये कहाँ पर चलाई गई योजना है? उत्तर प्रदेश की। नेक्स्ट है, क्यों क्यों लड़की के रचयिता कौन है? क्यों क्यों लड़की की रचना किसने की? महाश्वेता देवी, बड़ा सा होगा महाश्वेता देवी। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। अब कौन सा क्वेश्चन है? नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, महाभारत का युद्ध कितने दिन तक चला? महाभारत का युद्ध 18 दिन तक चला था। और अगला क्वेश्चन है, चा वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? तालु है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आग जलने पर कुआँ खोदना। आग जलने पर कुआँ खोदना यानी कि उचित समय पर कार्य ना करना। और ये है, दिवाली के अवसर पर अहीर कौन सा नृत्य करते हैं? अहीर लोग कौन सा नृत्य करते हैं दिवाली के अवसर पर? वरेदी नृत्य।
वरेदी नृत्य, वरेदी नृत्य बुंदेलखंड से संबंधित है। अब यहाँ पे नेक्स्ट चलते हैं। गगन का पर्यायवाची नहीं है, रसाल। रसाल गगन का पर्यायवाची नहीं है। वह धीरे धीरे चलता है, तो धीरे धीरे में क्या है? धीरे धीरे में क्रिया विशेषण है। चल रहा है, क्रिया है, चलना क्रिया है, कैसे चल रहा है? धीरे धीरे, तो क्रिया की विशेषता बता रहा है धीरे धीरे, इसीलिए धीरे धीरे क्या हो गया? क्रिया विशेषण हो गया। मैंने पूरा कितना हिंदी का 28, अभी प्रेजेंट टाइम में 29 प्रैक्टिस सेट है। अगर आप लोगों ने किया होगा तो सभी क्वेश्चन उसमें से मैच करा, सब कुछ हिंदी का मैच करा है। जी का जी के का भी मैंने जितना क्वेश्चन करवाया था कम से कम 80% क्वेश्चन मैच कर रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अस्थायी मेमोरी है, अस्थायी मेमोरी है R A M, random access memory, ठीक है, R A M. Next question है, भारत में बना पहला डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है? इनियक। क्लियर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग की आकांक्षी योजना में उत्तर प्रदेश के कितने जिले शामिल हैं? तो 12 जिले शामिल हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपकी परीक्षा में पूछे गए हैं वीडियो के सेकंड शिफ्ट वाले पेपर में। तो आप लोग इसे एग्जाम से पहले देख लीजिएगा किस पोर्शन से कितने क्वेश्चन आए, कुछ आइडिया लग जाएगा कि एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसे पूछे गए हैं और अगले शिफ्ट में पूछे जाने की संभावना कौन-कौन से क्वेश्चंस की है। तो फ्रेंड्स वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा जिससे कि वो भी सफल हो जाएं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जैसे ही कुछ और क्वेश्चन मिलते हैं तो आप लोगों के सामने लेकर उपस्थित होते हैं। ये मेमोरी बेस के क्वेश्चन है, जितने जितने लोग स्टूडेंट बताते चलते हैं तो उस तरीके से ये क्वेश्चन कलेक्ट होते जा रहे हैं। तो मिलते हैं फिर, तब तक के लिए good bye and take care, thank you so much.